नमस्कार दोस्तों, ideaswithrps के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे adenium के केयर के ऊपर। दोस्तों adenium का पौधा जो है, जैसे सर्दियां ख़त्म हो रही हैं तो आप देख सकते हैं कि इन पौधों पर जो है देखिए पत्तियां पूरी पीली पड़ी हुई हैं। देखिए इस तरह से छूने से सारी पत्तियां इसकी गिरती जाती हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है कि जो सर्दियों में डॉर्मेंसी होता है, डॉर्मेंसी में ये एक चीज़ हो जाता है और साथ ही साथ में अभी कुछ दिन पहले पाला पड़ा था, तो पाला पड़ना जो है adenium के लिए सबसे खतरनाक होता है। तो किस्मत अच्छी थी कि पाला पड़ने पर कोई भी रॉटिंग वगैरह नहीं हुई है। तो इसी विषय में जो है आज हम बात करेंगे, तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है आपको जो पत्तियाँ यहाँ पर गिर रही हैं, टूट रही हैं, जो सूखी हुई दिख रही हैं, इससे हमारे पौधे को कोई भी नुकसान नहीं है। इन पौधों, इन पत्तियों को जो यहाँ से हटा देंगे तो ठीक रहेगा, क्योंकि ये नीचे गिरेंगे अगर बारिश होती है तो रॉट होने की समस्या बढ़ जाएगी। तो इस समय जो है यहाँ पर जो पत्तियाँ मैं अलग कर रहा हूँ, इनको जो है ये नीचे से हटा दूंगा ताकि पौधे की रूट के पास ना रहे और रॉटिंग वगैरह ना हो। और साथ ही साथ में मैं बताऊँ, जैसे ये देखिए ये एक पौधा हमको दिख रहा है, ठीक है, इसमें जो है कुछ रॉटिंग हुई थी। ये मुझे जो है ब्रांच रॉट ऊपर देखिए ब्राउन कलर का दिख रहा है ना, ये ब्रांच रॉट हुआ था इसका। और ये जो पौधा आपको दिख रहा है ये ऊपर में देखिए यहाँ पर पत्तियाँ इसकी ओके हैं और उधर की पत्तियाँ डल हैं, झुकी हुई हैं। तो जो पत्तियाँ डल हैं, झुकी हुई दिख रही ना, ये रॉट का साइन होता है, ये आपकी ब्रांच रॉट का साइन होता है। इस तरह से सडनली जो है एक या दो दिन के अंदर पत्तियाँ ऐसी होने लगती हैं तो आप समझिए कि रॉट हो जाएगा, आपका पौधा जो है रॉट होना शुरू हो गया है। तो इसको बचाना जो है इम्पॉसिबल नहीं है और इतना आसान भी नहीं है। देखिए मैं इसको बचाने के लिए क्या करूँगा, मैं इसको बचाने के लिए सबसे पहला काम करूँगा कि इसकी जो ब्रांच रॉट दिख रही है ना, उसको मैं कट कर दूंगा। और कट करने के बाद जो है, और जो दूसरा हमारा कोई पोर्शन ठीक होगा, कोई अगर हमारे को अच्छी जो है सियान मिल जाएगा तो उसकी कटिंग इस पर ग्राफ्ट कर दूंगा। तो ये देखिए यहाँ पर जो है नीचे में तो कोई भी रॉट नहीं दिख रहा है। ये देखिए यहाँ पर जो है ग्राफ्टेड है, ग्राफ्ट के बगल में निकला है, तो ये जो है हमारा एक तरह से शकर जिसको बोलते हैं ना, वो वाली ब्रांच है। तो कोई दिक्कत नहीं है, इस पर मैं जो हूँ Grafting कर देता हूँ, दूसरी Grafting कर दूंगा तो जो हमारा प्लांट है वो सर्वाइव भी करेगा और ब्रांच भी हमारी सही रहेगी। ये देखिए यहाँ पर जो है आपको दिख रहा है, ये किसी भी तरह का रॉट का साइन नहीं है। देखिए मैं इसको कट करूँगा, यहाँ से जो है जो ऊपर में ग्राफ्ट पोर्शन है ना, उसको मैं यहाँ से कट कर ले रहा हूँ और इसको जो है मैं यहाँ पर ग्राफ्ट कर दूंगा। आप देख सकते हैं कि नीचे जो है कोई भी रॉटिंग वगैरह नहीं है, तो इसलिए मैं यहाँ से जो है इसको ग्राफ्ट कर दूंगा तो मेरा पौधा जो है अच्छी तरह से चलेगा और सेफ रहेगा। जो ऊपर रॉट हुआ था वो पार्ट मैंने हटा दिया है। देखिए यहाँ पर सबसे पहला काम यही करूँगा, इसको एक फ्लैट कट कर रहा हूँ मैं, एकदम flat cut, clean flat cut कर रहा हूँ, ये देखिए, ठीक है। और यहाँ पर जो है अब मैं इसको सियान को यहाँ पर ग्राफ्ट करूँगा। ये सियान है हमारा, सियान को इस पर जो है ग्राफ्ट करूँगा। देखिए इस तरह से जो है आपको रखना है सिंपली, और रखने के बाद जो है ऊपर से प्लास्टिक से इसको पैक कर देना है।
और इस पर जो है फुल वीडियो मैंने बनाई हुई है। सिंपली देखिए इसको मैं स्ट्रेच करूँगा, प्लास्टिक इस तरह से रहनी चाहिए जो थोड़ी स्ट्रेच हो जाए, और इसको यहाँ पर रख करके और मैं इसको खींच रहा हूँ। ये देखिए नीचे ले जा करके और यहाँ पर इसको मैं बांध दूंगा। सिंपली जो है ये करना है आपको, आपकी Grafting भी हो जाएगी और रॉटिंग भी आपकी ठीक रहेगी। ये देखिए यहाँ पर जो है मैंने एक को मैंने ग्राफ्ट कर दिया है, अब मैं दूसरे पार्ट को कर रहा हूँ। यहाँ पर सिंपली इसको नीचे स्ट्रेच करूँगा और इसको यहाँ से रैप करके बांध दूंगा, टाइट एयर टाइट करके इसको मैं बांध दूंगा। देखिए सिंपली मैं इसमें किस तरह से कर रहा हूँ, आराम से इसको कर देना है। इससे हमारे दो फायदे होते हैं, एक तो मेरी Grafting भी हो गई और दूसरा जो हमारा ब्रांच रॉट हुआ था वो भी हमने हटा दिया है, तो पौधा हमारा पूरी तरह से सेफ है। और साथ ही साथ में ऊपर हमने प्रून कर दिया तो ब्रांचेस ज़्यादा होंगी, इससे हमारा पौधा जो है घना होगा। देखिए कितना प्यारा जो है Grafting हुई है और ये जो है जल्दी इसमें से ब्रांचेस निकलनी शुरू हो जाएंगी। विंटर्स खत्म हो गए हैं और जैसे जो है स्टार्ट होगा इसका ग्रोथ का पीरियड, बहुत ही अच्छी ब्रांचिंग होगी। तो दोस्तों आगे की अपडेट मैं आपको साथ शेयर जरूर करूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही था, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।